Hello students, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Pinacol pinacolone rearrangement reaction के बारे में। ठीक है, देखते हैं क्या है। Conversion of alcohol having two adjacent O H group pinacol to a ketone pinacolone by the action of acid. कोई ऐसा ग्रुप जिसमें दो कार्बन एडजेसेंट कार्बन पे ओ एच ग्रुप लगा हो, ठीक है, इसको पिनाकोल कहते हैं। इसको कन्वर्ट करना है कीटोन ग्रुप में, इसको कहते हैं पिनाकोलोन। ठीक है, पिनाकोल को पिनाकोलोन में कन्वर्ट करना है बाय the action of कोई भी एसिड, यहाँ पे सल्फ्यूरिक एसिड हम लोग लिए हैं। तो इसमें क्या होगा कि यहाँ से अगर हम लोग ऐसे समझने के लिए सिर्फ बता रहे हैं, ठीक है, यहाँ से एच टू ओ बाहर जाएगा, ओ एच एच बाहर जाएगा, वाटर बाहर गया, कार्बन और इस ऑक्सीजन के बीच में डबल वन बनेगा और ये सी एच थ्री मूव करके यहाँ पे आएगा। ठीक है, यहाँ पे जो सी एच थ्री था सिर्फ यहाँ पे आके लग गया इस कार्बन पे, और ये कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड, यही है पिनाकोलोन। इसका नाम है tertiary butyl methyl ketone. यहाँ पे ये है tertiary butyl methyl और ये कीटोन, इतना ठीक है। अब इसका हम लोग देखेंगे मैकेनिज्म। ठीक, पहले तीन स्टेप को आप लोग कॉपी में लिख लीजिएगा, उसके बाद बाकी दो स्टेप को डिस्कस करेंगे। पहला स्टेप में क्या होगा, सल्फ्यूरिक एसिड, जो एसिड हम लोग लिए हैं सल्फ्यूरिक एसिड, वो दो भाग में टूटेगा और यहाँ पे टूटेगा किस तरह पे, H plus और H S O four minus पे। ठीक है, H H two S O four टूटेगा H plus H S O four minus पे स्टेप वन में। अब स्टेप टू में क्या होता है, the O H group of pinacol accept a proton. ठीक है, इसको प्रोटॉन कहते हैं। हाइड्रोजन पे क्या होता है, हाइड्रोजन पे होता है एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन होता है और एक प्रोटॉन होता है, न्यूट्रॉन होता ही नहीं है। जब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन एक निकल गया, ठीक है, यहाँ से हाइड्रोजन जब निकल रहा है तो एक अपना एक जो इलेक्ट्रॉन था उसको छोड़ करके निकल रहा है, यानी सिर्फ एक प्रोटॉन ले, ले के पास साथ वो बाहर निकल रहा है, न्यूट्रॉन तो होता ही नहीं है। यानी जब हाइड्रोजन प्लस के रूप में हो तो उसको प्रोटॉन कहते हैं। ठीक है, तो the O H group of pinacol accept a proton. तो यहाँ पे H plus ion आकर के यहाँ ये अटैक करेगा, तो इस दोनों OH में से किसी पे भी अटैक कर सकता है। हम लोग इस वाले ऑक्सीजन पे दिखा रहे हैं, OH ग्रुप में दिखा रहे हैं, इसमें भी दिखा सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है, हम लोग इसको लेकर कर चल रहे हैं। ठीक है, तो इस ऑक्सीजन पे यहाँ पे इस तरह से हम लोग दर्शाएंगे। तो यहाँ पे इस ऑक्सीजन पे क्या है, लोन पेयर है। ठीक है, ऑक्सीजन तो दो हाइड्रोजन, एक कार्बन और हाइड्रोजन से बॉन्डेड है, इसको और नहीं चाहिए, लेकिन यहाँ पे ऑक्सीजन पे लोन पेयर है, हाइड्रोजन इसी का यूज करेगा। ठीक है, ये लोन पेयर हम लोग चलिए इस तरह से दिखा दिए, तो हाइड्रोजन आएगा H plus, जिसके पास इलेक्ट्रॉन है ही नहीं, ये इसी के पास आएगा क्योंकि ऑक्सीजन पे लोन पेयर है। अब इस तरह से ये लोन पेयर हम लोग दर्शाए हैं, तो हाइड्रोजन को इलेक्ट्रॉन चाहिए, ये आएगा ऑक्सीजन के पास। ठीक है, H plus ion आया ऑक्सीजन के पास, ऑक्सीजन के पास लोन पेयर, ये दोनों इलेक्ट्रॉन इसको दिया और ये हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बन गया। अब ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन दे रहा है, ठीक है, लोन पेयर लूज कर रहा है, इसके पास आएगा प्लस चार्ज। इतना क्लियर है।
ठीक है, ये हो गया। अब स्टेप थ्री में देखते हैं, protonated glycol lose water molecule to form carbocation. यहाँ पे क्या होगा, ये जो प्रोटोनेटेड glycol है, ठीक है, या पिनाकोल, ये क्या करेगा, ये एच टू ओ पूरा लूज करेगा। यहाँ पे, यहाँ पे प्लस चार्ज छूट रहा है, ठीक है, तो ये इस ग्रुप को ये पूरा ये बाहर चला जाएगा। अब बाहर जाएगा तो ऑक्सीजन क्या है, कार्बन से ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो ये क्या करेगा, ये जो बॉन्ड बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन कार्बन का, एक इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन का, दोनों इलेक्ट्रॉन लेकर के ऑक्सीजन बाहर चला जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे माइनस एच टू ओ हम लोग दिखाए हैं, यानी एच टू ओ बाहर जा रहा है और कार्बन इलेक्ट्रॉन लूज किया, ऑक्सीजन को दे दिया, ठीक है, तो कार्बन पे आ गया पॉजिटिव चार्ज। स्टेप थ्री में क्या हुआ था याद है आप लोग को, यहाँ से वाटर निकल के गया था और इस कार्बन पे आया था पॉजिटिव चार्ज, ठीक है, ये कार्बोकैटायन जनरेट हुआ था। स्टेप फोर में क्या होगा, कार्बोकैटायन अंडरगोज रीअरेंजमेंट। कार्बोकैटायन क्या होगा, रीअरेंज होगा। अब क्यों क्यों होगा उसको हम लोग नेक्स्ट स्टेप फाइव में देखेंगे। पहले इसमें देखते हैं कि रीअरेंजमेंट कैसे होता है। कुछ नहीं हो रहा है, सिर्फ मिथाइल ग्रुप आकर के इस कार्बन से निकल करके इस कार्बन में आकर के जुड़ गया और यहाँ पे जो पॉजिटिवली चार्ज था ये आकर के इस कार्बन पे आ गया, ठीक है। सिर्फ यहाँ पे क्या हो रहा है, पॉजिटिव चार्ज यहाँ जा रहा है और मिथाइल ग्रुप यहाँ आकर के ऐड हो रहा है, ठीक। स्टेप फाइव देखते हैं। स्टेप फाइव में क्या होगा, carbocation shows resonance and form a protonated ketone. Step five में क्या होगा, कार्बोकैटायन, ये जो कार्बोकैटायन था, ठीक है, उसी को हम लोग यहाँ पे उतारे हैं सेम वही। ये क्या करेगा, रेजोनेंस शो करेगा। अब रेजोनेंस शो करेगा और बनाएगा प्रोटोनेटेड कीटोन। अब कैसे बनाएगा उसको हम लोग देखते हैं। ये कार्बन है, कार्बन है, यहाँ पे ऑक्सीजन है, और क्या करेगा, ऑक्सीजन के पास जो लोन पेयर है ये इसको डोनेट करेगा, क्योंकि कार्बन के पास इलेक्ट्रॉन का कमी है, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है, इलेक्ट्रॉन का कमी है, इलेक्ट्रॉन इसको सिर्फ ऑक्सीजन दे सकता है, ठीक है, इसलिए ये ऑक्सीजन और कार्बन के बीच में बन जाएगा डबल बॉन्ड जब ऑक्सीजन अपना लोन पेयर इसको डोनेट करेगा, ठीक है। यहाँ पे हम लोग उसी चीज़ को दर्शाते हैं, ठीक है। जैसे ही कार्ब ऑक्सीजन अपना लोन पेयर दिया, ऑक्सीजन और कार्बन के बीच में बन गया डबल बॉन्ड, और ऑक्सीजन अब क्या हो रहा है, तीन तीन बॉन्ड बना रहा है, एक हाइड्रोजन से दो कार्बन से ऑक्सीजन, और वैसे भी ऑक्सीजन अपना लोन पेयर डोनेट किया, ठीक है, इतना ही समझ लीजिए। तो ऑक्सीजन पे आ गया पॉजिटिव चार्ज, यहाँ तक ठीक है। अब देखें ये जो बोले थे ना कि ये पॉजिटिव चार्ज ये इस कार्बन से उठ करके इस कार्बन पे क्यों गया, वो इसलिए गया क्योंकि यहाँ पे इस कार्बन पे कोई वैसा है ही नहीं जो इसको इलेक्ट्रॉन दे सकता है, इसलिए ये पॉजिटिव चार्ज उठ करके इस कार्बन पे गया। इस कार्बन पे ऑक्सीजन है जो कि इसको इलेक्ट्रॉन दे सकता है, यानी रेजोनेंस शो, ये रेजोनेंस शो कर सकता है, और इस रेजोनेंस शो करने की वजह से ये चीज़ क्या होगा, स्टेबल हो सकता है। इस वाले कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज स्टेबल हो सकता है एज कंपेयर टू इस वाले कार्बन पे, ठीक है। अब देखते हैं स्टेप सिक्स फाइनल। अब स्टेप सिक्स में क्या होगा, protonated ketone loses a proton to form pinacolone. Protonated ketone है यहाँ पे, ठीक है, जो कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में जब डबल बॉन्ड बना, ऑक्सीजन अपना लोन पेयर दिया, ऑक्सीजन पे आया पॉजिटिव चार्ज, तो ये हो गया प्रोटोनेटेड कीटोन। कीटोन तो है लेकिन इसमें हाइड्रोजन लगा हुआ है, इसलिए इसको बोल रहे हैं प्रोटोनेटेड कीटोन, ठीक है। तो प्रोटोनेटेड कीटोन क्या करेगा, H प्लस आयन लूज करेगा, यानी प्रोटोन लूज करेगा, तब हम यहाँ से क्या होगा कि सिर्फ हम लोग को ये कीटोन फॉर्म मिलेगा, यानी इसी को बोलते हैं पिनाकोलोन, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, हाइड्रोजन जो है अपना दोनों इलेक्ट्रॉन छोड़ करके भागेगा, ठीक है, H प्लस आयन के रूप में। तो ये था स्टेप सिक्स। यहाँ तक हो, हम लोग, हम लोग का हो गया Pinacol pinacolone rearrangement reaction. तो पूरा उतार लीजिए।